मिस्टर ओकान से मिलना है माजरत के साथ सेर वो मिस्टर वहमत आये है तुम पहले से बहुत बहुतर लग रही हो पता है तुम्हारे चहरे की रंगत भी सही लग रही है देखो तुम इस तरह मत सोचो वरना बच्चे को इस तरह से नुकसान होगा ठीक नहीं हूँ यासमीन यासमीन जांसल को कॉल करो प्लीज उसे कहो यहां आजाए पढ़ना बेबी को कुछ हो जाएगा जांसल को फोन करो मतलब कैसे करो हो सकते है वो किसी डिलिवरी बगरे में बिज़ी हो वो कॉल ना उठाए तो एंब्लेंस बुलबा लो ठीक है ठीक है मैं अभी जांसल को कॉल कर लेती हूँ अल्ला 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 सेल फोन कहां चला गया मेरा देखो इस बार खर खाली नहीं निकला ओ कितनी चोटी सी मश्री बकड़ी है तुमने अब मज़े देखना डॉक्टर, मुझसे किया हुआ वादा भूले तो नहीं न आज कोई काम नहीं होगा, कोई केस नहीं लोगे आज का दिन मेरे लिए है अब बोलो जास्मी तुम सरा जल्दी से आ सकते हो तो अपराख को शायद बीरिंग शुरू हो गई है मतलब तुम अपराख प्रेग्निंट है ना मैं समझ रहा हूँ, उसका डॉक्टर कौन है मुझे नहीं मालूम तुम आज ड्यूटी पर हो क्या नहीं, मैं आज काम नहीं कर रहा मगर बहुत अमर्जन्सी है जांसल, मैं इंतिजार करी हूँ तुमारा ओके, तुम कहा हूँ अश्वा मैं चिनार की घर पे हूँ, तुम एक मर्तबा आई भी थे ठीक है, मिलते हैं जना, कुछ काम आ गया है, जरूरी जाना पड़ेगा मुझे हाँ, समझ गई मैं यास्मीन की कहने पर तो बहता पानी भी रुख जाता है देखो, अगर अरजन्स काम ना होता तो मैं ना जाता, ओके मेरा सलाम कहना यास्मीन गो जनार, क्या हुआ बेटा, तुमारी बात हुई तो पराच से जी अम्मी, हुई ये बात पूछना मनासित तो नहीं, तो मुझे बताओ, क्या हुआ मद पूछ अमी जान, मुझे नहीं समझ आ रही अभी तुम ही तो कह रहे थे, कि तुम्हारी बात हो गई ये उससे उफ, अमी जान, मुझे नहीं पता, मत चिलाएं, ठीक है इस वक्त मैं कहीं जा रहा हूँ, मुझे ये इटेंशन नहीं चाहिए अभी हाई मेरे अल्ला, तुम्हारी कोई बात मेरी समझ में नहीं आ रही क्या उसने मानने से इंकार कर दिया नहीं, इंकार नहीं किया पर वाजित तो पे भी कुछ नहीं बताया और अगर आप ये जामना चाहती कि उसने मुझे जुट बोला तो हाँ, बोला उसने मेरे से जुट लेकिन कितने जुट बोले हैं, ये नहीं पता पेटा, तुम गुस्टा क्यों कर रहे हो मुझे तुम ऐसे चले सब कुछ मैंने किया है खमनी प्लीज अभी मुझे बहुत गुस्टा है, बाद में वाद करते है अह, मेरा बतनसीब पेटा उसकी खुशियों के दिन अब भी नहीं आए उसे जो मिला, ऐसा ही मिला परसों तक आपके पेपर्स रेड़ी हो जाएंगे, मिस्टर याउद ठीक है सार, गुड डे गुड डे जी क्या कहा मैं आपको तुम्हारा मेरी पीवी से क्या वास्ता है क्या हो गया पागल हो क्या तुम मेरी पीवी से क्या तालुक है तुम्हारा मेरा तुम्हारी बीवी से क्या तालुक है रहान ने अपने डिवास केज के लिए मुझे हाईर किया है कर दो कर दो यहां से सीधा जाके राइट हैंड पे टन करेंगे आप बस वहीं पे रहता है जी बिल्कुल सीधा जाके आगे से टन करेंगे आप वहीं पे रहता है उट ठीक है शुक्रिया आपके जल्दी आदे जाओ अटालत मन देगी झालत मन अेपारि करव दो चालत में जाट जाव झालत मैंगे वे लाट वे लाट रहता है। कौन चिनार तोप्रा का हजबेंट फिल्हाल हो फिल्हाल मिस्टर चिनार खेर तो है आप यहाँ तुम से कुछ जरूरी बातें करें खेरियत है यह क्या तारीक है मिस्टर चिनार तुम से हिसाब किताब लेने आया है वाह वो क्या है यह मेरा कचरा खाना है जरा ध्यान से तुम्हारा मसला क्या है आखर तुम्हें तकलीफ क्या है शाबाश, मुझे क्या तकलीफ हो सकती है हमारी तो आपस में अच्छी बनती है तो प्राक के साथ क्या तालुक है दमारा जवाब दो मेरी बात का जो जवाब देना होगा, दे दूँगा मगर वो जवाब सुनके तुमें बिल्कुल खुशी नहीं होगी ये मैं जानता हूँ, फिर मत कहला तो अकवास कर रहे हो, क्या खुशी नहीं होगी अगर तुम इस तरह चीख होगे तो हम बात कैसे करेंगे ज़रा ठहरो तो सही बताता हूँ तो प्राक के साथ उर्गुप में क्या काम था तुम बताओ उसने बोला है एरपोर्ट पे मुलाकात हुई मुलाकात हुई हमारी हाँ देखो ऐसा कुछ नहीं हुआ है वो सच बताती है तो तो तुम इससे जड़कते हो इसलिए डर गे शायद तुमें कुछ बताया नहीं क्या नहीं बताया है जानते हो उसकी बेहन जिन्दा है मैंने बताया उसे उसने कहा के मैं अकेली क्या करूंगी गाँ जाकर मैंने साथ जाने की हामी भर ली उसके मेरे साथ ये फजूल बक्वास मत करो और गुप क्यूं जाएगी तो पराक तुमारे साथ शोहर ने उसे तन्हा छोड़ दियो शायद इस हो जासे हुमारा जाती मामला है ये तुमारा क्या काम है उसके साथ तुम हमेशा भूल जाते हो कि तुमसे पहले वो मेरी बीवी थी मेरे बच्चे की मा थी वो रिष्टा आज भी हमारे दिल में काइम है हम जुदा होकर भी जुदा नहीं हो सकते तुप्राग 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 लड़कियों दोड़ों मर्वस तुप्राग बिहोश हो गई तुप्राग उठोना है है क्या हुआ तुप्राग मेडम को नहीं पता कुछ ले कराजिस अंचे से होँआ जी बिल्कुल बिल्कुल तुप्राग क्या हुआ बिहोश हो गई अचानक सूप्राग स्वीथां देखो पलीज उठे हम सब बहुण रगये जो ये ले जोर अजमाई की जरूरत नहीं है चिनार अलगास पहले एक बर अपनी ताकत अजमा चुके हो तो ए अपना गलीज मूँ बंद करो और ये बताओ कि मेरी भीवी के पीछे क्यूं गए कमीने जवाब दे मेरा वल्ला मेरे पास चुपाने वली कोई बात नहीं परवाज के जरीया हम अपने वतन गए वहाँ जाकर अपनी बेहन को देखा और पागल हो गई जो सब के लिए मुड़ा थी वो जिन्दा निकली जब वो रोने लगी तो मैंने उसे साथ लिया और उस घर चला गया जहां हमने मिया बीवी की हैजियत से जो खुबसूरे जिन्दे की गुजारे थी जहां हमारी महबत परवान चड़ी थी कभी उस आशियाने में हमने पुराने दिनों को याद किया तेरा खून पी जाओंगा मैं बर्दाश करो अब तुम मर्द हो शुरू से उसके मालिक बनते अब मारधार से क्या फायदा परवान करो अपनी बखवास मैं चुप माज़ी के बाकियात को बदल सकते हो छोड़ो मेरा गर्वान पुकवास बन करो कोई सबूत नहीं तुमारे पास वाकरी तुम्हें सबूत चाहिए हाँ ये लो तुपरा की कीमती चीज़ हाँ किसके पास है इस वक्त आखिर वज़ा क्या थी जो ये मेरे हाथ लग गया पूछो जरा मेरी बात को हर्फ पहर्फ याद करना होगा चिनार को तब बताओगे जब तुम्हारे पास कोई और चारा न बचे समझे तुम मुझे बेकार की चीज़ समझ रही हो अब तक इतना सारा काम किया कोई धोका खाया नहीं मैं नहीं समझती लेकिन यह हमारे केलकर सिख से एहम हिस्सा है वरना सब कुछ बर्बाद हो जाएगा समझे तुम देखो मैंने इस काम में काम्यावी हासिल करने के लिए सब कुछ किया है अब बाकी का काम तुम्हारा है यह नेकलस तुपराग का है अफकॉस यह नेकलस तुम देख रहे हो ना सिख को चिनार ने तुपराग को तोफे में दिया था जब तुम चिनार को सब कुछ बताओगे तो एकदम उसे यह देदोगे काफी होगा सिर्फ तुम से ही डरता है वो पार्टनर यानि शेतान तुम से अज़ादत लिये बगएर एक कदम भी नहीं उठाता चलो देखते हैं तुमें भी क्या करते हो तुम फिकर मत करो मारो मारने से कुछ नहीं बन लेगा हमासिरा में ये लीजिये लाव दो अल्ला सल्लाय ये क्या हो गया अल्ला है अल्ला तो इनकी हिभाज़त कर ये तू उमीद से भी है बूरी बातें मत सोचो मर्वधापा तोप्राक तोप्राक चलो उड़ने ुदाब जाओ जांसल तुम कहा रहा गै जल्दी आओ तोप्राक, तोप्राक हटो मुझे देखने दो कान आया जांसल कहां रह गह थे तुम मैं तो फून सुनता ही पहुच गया हूँ सब छोड़े बता तोप्राक कहा है मुझे माफ करना मैं उसके बेहोश होने की वज़े से बहुत परिशान होगी तुम हटो यहां से तोप्राक जांसल मदद करो मेरे बेबी को कुछ नहीं होना चाहिए मैं आ गया हूँ सब ठीक हो जाएगा ये बता वोमिट तो नहीं हो रही मैं यहां पर कुछ नहीं कर सकता अल्टरसांट करना बहुत जरूरी है ठीक है मैं एम्बुलेंस बुलाती हूँ मिस्ट चिनार को इंफॉर्म कर देते हैं तुम लोग मदाखरत मत करो मैं फुद इतला कर दूँगी तुम लोग वीच में मत पड़ो या अल्ला इन बर अपने रह्म फर्माया रब तो फ्राग कभी तुमारी वफादार नहीं हो सकती मैं मरू या जीओ वो मुझे कभी नहीं भूल सकती उसने माप कर दिया मुझे मुझे आ सुनो चिनार अलगाज मार कर ठंट पड़ गई तुम्हें कौंसमेदान मार्लिया कर दिया जीओ कर दिरे तुम्हें कर दो पड़ धर मुझे कर दिरे तुम्हें कर दिरे वो मुझे मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा है सारी सूरते हल जानने के बाद भी ये कह रहे हैं आप आपको मिस्यान से बात करनी चाहिए इस बारे में यार बुरा मत मानना, मैं कुछ थोड़ा हद से गुजर गया वरना मैं ऐसा नहीं चाहता था कोई बात नहीं प्रोफेशन लाइफ में कभी कबार ऐसे नाखुशगवार वाकियात हो जाते हैं लेकिन आपने बिल्कु ठीक किया ऐसी बात अचानक सुनका शौक तो लगता ही है और वो भी ऐसी असल बात ये होगी मैंने सोचा भी ना था मेरे दमाग में दूसरी दूसरी बात आने लगी कोई बात नहीं नर्चेने जल्द जल्द अल्ट्रा सांडरू में पहुचाना बहुत जरूरी है जानसे तुमने तो बिल्कुल फिकर में ही गाल दिया क्या तुम्हारे ख्याल से बाशिन का खत्रा है वो भी सकता मगर पहले इंस्पेक्शन जरूरी है निकलना लानत हो इस ट्राफिक पे निकलना यार ये लेलो थैंक यू सो मच दावा दायर कर दिया अभी तक तो नहीं मिस्रिहान ने अप्लिकेशन पर दसकत तो कर दिये है अनकरीब मैं भी काम शुरू कर दूँगा ये कैसे मुम्किन है इसका रिजल्ट क्या निकले मुझे नहीं मालू मगर मेरी आपसे एक इलतिजा है बोने क्या बात है मैं अपनी वाइफ के इस फैसले से मुत्तफिक नहीं हूँ मैं तलाग देना नहीं चाहता मैं समझ सकता हूँ असल में मिस्रिहान ने ठोस तसला गिया है अच्छा आपके दिमाग में इस बात का कोई हल है आप क्या करेंगे मुझे नहीं मालू मैंने कुछ नहीं सोचा मगर मुझे आपकी मदद चाहिए मुझे उमीद है कि आप मेरी मदद करेंगे मैंने मेडिसन्स लिख दी है हर दो घंटे बाद लेना बहुत जरूरी है मैं तुम्हारी बहुत शुकर गुजारू तुम छुटी वाले दिन भी आ गए मगर तुम जानते हो मैं सिर्फ तुम पर ही भरोसा कर सकती हूँ और तुम ही से बात कर सकती हूँ नहीं ऐसी बात नहीं है शर्मिंदा मत करो तुप्रक तुम्हारा बेबी बिल्कुल ठीक है मगर एक बात जहन ने बिठा लो कि ऐसी कंडिशन दुबारा नहीं होनी चाहिए समझ रही हो ना ठीक है थैंक यू यह लो अपना जैकल शुक्रिया यासमीन मैं पहन लोगी मैं तुम्हारा बैक पकर लेती हूँ चलो रहान फून उठाओ माई डियर शुक्र तुमने फून तो ठाया कब से फून कर रहा हूँ मैं तो पागल ही हो गया था मैं थकी हुई थी बहुत जादा थोड़ी देर और सोलूंगी प्लीज नहीं मुझे तुमसे फौरी बात कर नहीं है अभी उठो मुस्से मिलो जल्दी ओके मैं भी तुम्हें बहुत मिस कर रही थी मगर मेरी नीम पूरी नहीं होई थी जरा देर और सोलूं रहान अभी कुछ तेर पहले तुम्हारा शोहर मेरे आफिस में आया था समझी क्या कह रहे हो तुमकान उसे पता चल गया क्या हमारे बारे में उसे अंदाजा हो गया है खेर ये बाते मैं फून बे नहीं कर सकता तुम फॉरन उससे मिलो ठीक है तो मैं अभी आती हूँ फिर खलके हो क्या तोपराख किदर हो तोपराख मिस्स शेनार शुकर है आप आगए अब मैं लाले को सुला के जा सकती हूँ ठीक है जाओ तुम यास्मी तोपराख तुमारे साथ है जिनार है जिनार उसे बोलो बस हम घर आ रहे हैं जवाब दो तोपराख तुमारे साथ है या नि हाँ वो चिनार उसका दिल थोड़ा घपरा रहा था तो हम बाहर घूमने के लिए निकले थे बस बस अभी पहुंच रहे हैं वो घर आ गया शुक्रिया यास्मी तुम बैठो मेरी जाए ओकान कैसी हो रहान? मैं पागल हो जाओंगी इस सब कैसे हुआ कैसे पता चला उसे? अरे तुम बैठो तो सही मुझे यह की नहीं आ रहा क्या कहा उसने तुमसे? मुझे सब बताओ क्या हुआ होगा तुम दोनों की बीच? पहली मतब्बम ऐसा होता है उफ ये शक्स तो पागल हो गया है, मुझे बताओ सब तुम्हारे शोर को पता चल गया है, हम लिए दूसरे को जानते हैं ये कैसे हैं? सेल फून में से नमबर चेक कर लिया हो गो मेरा अल्ला खारत करे फिर उसने मार पिट करना शुरू कर दी उसे खलत समय हुई है, इस बात पर काईल कर लिया मैंने उसे मतलब कैसे? हमारे दरमियान जो भी तालुकात हैं वो उसे वे एक एडुकेट और एक क्लाइंट के हैं बस तो उसे यकीन आ गया या इस बात का? फॉरन तो नहीं इसी वज़े से मैंने उससे ये बताया कि तुम उससे तलाक ने नचाती हो और इस काम के लिए तुमने मुझे हायर किया है मतलब तुमने महमत से जूट बोला? हाँ, होना सब कुछ मनजर आम पर आ जाता मेरे पास और कोई चारा भी नहीं तो वो शक्स पागल हो रहा था तो तुम डर गए वो तुमारे साथ कुछ कर दीगा इस डर से तुमने जूट बोला अरे रेहान अरे वरे बन करो एक तो तुम डर पोक हो और दूसरा ये कि जितना तुम कहते हो अतना प्यार नहीं करते मुझे प्यार करते तो ऐसा नहीं करते रेहान रेहान रुक जाओ एक मिन आप यहीं हूँ अल्ला खारत करे रेहान रेहान एक मिन रुको ये क्या कर रही हो हाँ ये क्या तरीका है मुझसे क्या चाते हो तुम, हमारे दर्मियान तालोग तुम्हारी वज़े से खतम हुआ रहान, एक मिन मेरी बास सुनोगी नहीं सुनोगी, तुम क्या मेरी तरफदारी कर रहे थे उसके सामने ये अगर तुम मुझसे प्यार करते ना, तो डर्पोकों की तरफ भागते नहीं रहान, क्या ये एक जैसी बात है? हाँ? हाँ, एक जैसी है इसका मतलब है कि कुछ समझ ना आए तो बजाए डर जानी के तुम क्या जूट बोलोगे उकान? रहान, देखो हम इस बारे में बाद में बात करेंगे लोग हमें देख रही है तुम मुझसे क्या चाहते हो उकान हाँ? खुल कर बताओ तुम्हारा मकसद क्या है ताकि मैं अपने बेटे को उसके बाब के जिरे साया रखूँ जो मेरा शोहर है नाम का उसके पास लोट जाओ उसकी खातर जो मुझसे गेम खेल रहा है देहान अब बस करो तुम से मेरा तालुक है हाँ है तुमने बहुत कुर्बानिया दियें ये भी सच है लेकि तुम मुझमा भरोसा नहीं करती हो बिना कुछ सोचे समझे घुसा हो रही हो तुम्हारा ख्यालता जबी तुम्हारे शोड को कुछ नहीं बताया हमारे बारे में ऐसा है क्या अल्ला अल्ला ये कैसे ख्याल रखना है देखो अगर उसे हमारे तालुकात के बारे में पता चल गया और अब तो उसको ये भी पता है कि तुम्हारे केस के वकालत भी मैं ही कर रहा हूँ तो सब कुछ बरबाद हो जाएगा और फिर वो तुमसे तुम्हारा बच्चा और वो सब कुछ ले लेगा जो तुम चाहती हो नहीं मैं बेटा नहीं दूंगी यूसफ मेरा बेटा है मैंने भी यही सोचा था तुम जैसी अकलमन औरस से मुझे किसी किसम की बेवकूफी की कोई उमीद नहीं थी समझ गई तुम ओकान प्लीज मुझे मत छोड़ना रिक्वेस्ट करती हूँ गुंसरीन साहिवा मैं आपको आपके घर पर इस तरह बे आराम नहीं करना चाहती थी वो भी अपने किसी काम के लिए पुरा मत मनाईएगा तौबा है मैसे अकबाल जाहिर है कोई अरजन काम होगा असल में अभी इसी वख बात करना बहुत जरूरी था मिस्टर नजीब का बाइपास हुआ है आप जानती हैं कि वो आशकल में डिस्चार्ज होने वाले हैं मैं इसी लिए आई हूँ आमीन आमीन अईसा है कि उन्हें बहुत ज्यदा Actually और Aram की जरूरत है यानी उन्हें परसुकून रहने की जरूरत है हमारे घर में आशकल वैसे ही इसकदर रच लगा हुआ है कि मत पूचिए ये तो सच है कि पोते पोते यां घर की रौनक होते हैं मगर इनसान को और खास दोर पर मरीज को सुकून की जरूरत होती है आप ठीक कह रही है इनसान को बाद आखात खामुशी और सुकून की बहुत जरूरत होती है जिससे प्यार करो वो भी भारी लगने लगता है आप ठीक कह रही है ऐसा ही है इसलिए गुलसरीन साहिबा मैंने एक फैसला किया है कि अब हमें अपना ये अलगास विला आपसे वापस ले लेना चाहिए अरे ऐसा मत कीजिए मैसर अखबार वो तो हमने आसम साथ को फरोग कर डियार जानती है हम अब भी वापस ले सकते हैं ये मुम्किन नहीं मेरा ख्याल है इस विला की बहुत सारी तामीर हो रही है बलके वो आजकल में मुकमल होने वाली है अरे ये तो और भी अच्छा हुआ हम नियू एग्रिमेंट कर लेंगे मेरा ख्याल है कि उन्हों ने इतनी बड़ी लागत इसे बेचने के लिए बिल्कुल नहीं लगाए यानि मेरे ख्याल में वो इसे फरोग नहीं करेंगे गुन्सरीन साहिबा आपको लोग यूही तो नहीं हमारे बारे में ये बताते रहे हैं कि हम गीमती जायदादें खरीदने वाली लोग हैं मैं मू मांगी गीमत अदा करने को तैयार हूँ अलगास फिला की मेरे लिए बहुत एहमियत है हाँ मू मांगी गीमत देने पर तो ये मामला फिलकुल आसान हो जाएगा ना मुझे अलगास विला चाहिए किसी भी गीमत पर आपको रकम की दरूरत है मेरा ये ख्याल नहीं मगर मैं फिर भी आपके चांस के लिए बात करूँगी देखते हैं होता है या नहीं कोई जवाब तो मिलेगा आप परिशान मत हो हमारे हाथ में आपकी पसंद के मरताविक और भी बंगले है मुझे किसी दूसरे बैंगलो में कोई दुछस्पी नहीं है गुलसरीन साहिबा इस्तंबूल में हमें वो विला सबसे ज़्यादा पसंद है मैं और मेरा सारा खंदान मिस्टर नजीब से बहुत प्यार करते हैं उस विला को बेचकर हमने बहुत बड़ी खलती की थी मैं मिस्टर नजीब के लिए उस विला को दुबारा खरीदना चाहती हूँ ताकि उनकी बग्या जिन्दगी उस विला में बहुत आराम और सुकून से गुजरे मिस्टर नजीब की सेहत और जिन्दगी हम सब के लिए बहुत एहमियत रखती है इसलिए मैं चाहती हूँ कि अलगास विला दुबारा खरीद कर उन्हें गिफ्ट कर दूँ आपने जाता कहा है मैं वह जरूर करूंगे मिस अक्माल ठीक है आप बात करके देखिए और अगर बात ना बनी तो मैं किसी और से बात करके देखूंगी अगर अपने पसंदीबा विला मैं ना ले सकी तो मेरा नसी अगर आपके हातों ये काम हो जाए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा गुलसरीन साइबा तुम ठीक हो? सूपर हूँ वगर थोड़ा से ठक गई हूँ, सोना चाहती हूँ क्या तुमने ड्रिंक की है रेहान? मना है क्या? मैं तुम्हारे मूनी लगना चाहती हूँ, मैं मतमत धग चुकी हूँ, सोना चाहती हूँ, गुद्ध मैइट मैं तुम्हारे मूनी लगना चाहती हूँ झाहती हूँ झाल झाल क्या हुआ हुआ वो आ गया क्या पालो नहीं मुण नहीं आया आप तक तुम रिलेक्स हो जाओ ठीक है हमारी जो बात हो यह भूना मत मैं खौफ़द नहीं हूँ मैं उससे डिवॉर्च लेना चाहती हूं उकान बस मुझे यही कहना है उससे हो सकता है वो तुम्हे नाच छोड़ने का कोई बहाना ढून रहा हो मुझे भी यही शक है महमत बहुत दबाओ डालने वाला इंसान है मरना तो कब से छुटकारा पाचुकी होती ठीक है तुम रिलेक्स हो जाओ उससे जो भी बात हो मुझे फॉन बता देना तो फ्राग कभी तुम्हारी वफादार नहीं हो सकती मैं मरू या जीओ मैं मरू जीओ यह पताओ चनाल गुस्से में तो नहीं था पता नहीं मुझे केरी जान उसने जाकर शायद अस पागल से बात की है शितकों से चलो जो भी हो देखो वो भी शर्मिन्दा होगा कि उसने बात क्यूं की तुम फिकर मत करो मुझे परवा है मुझे यकीन है अभी तुम देख लेना वो घर आके तुमसे माफी ही मांगेगा वो तुम्हे अदास नहीं देखेगा वो तुम्हे खुश रखना जानता है इस बात को तुम भी मानती हो इंशालला ऐसा ही हो मैं तुम्हारी हर बात के लिए शुकर गुजारू यासमीन शुक्रिया कोई बात नहीं इसकी कोई ज़रूरत नहीं यासमीन मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ मेरे बेहोश होने और हॉस्पिटल जाने के बारे में हर गिस चिनार को मत बताना मैं तुमसे घज़ अज़िए बारे में झाल झाल